हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ बात करने वाले हैं श्रीलंका और ऑस्ट्रेलिया के बीच में जो दूसरा टी ट्वेंटी का मुकाबला खेला जाएगा। दोस्तों ये वीडियो आप पूरी देखिएगा, क्योंकि अगर आप ये वीडियो पूरी देखेंगे तो आप कॉन्फिडेंट होकर अपनी खुद की टीम बना पाएंगे, क्योंकि यहाँ पे आपको अपनी टीम बनाने के लिए एनफ इन्फो शेयर कर दी जाएगी और फिर आप खुद से कॉन्फिडेंट होकर अपनी टीम बना पाएंगे। आपको किसी की टीम कॉपी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप सभी को पता है जो इसका पहला टी ट्वेंटी मुकाबला हुआ था, जो हमने वीडियो में बातें की थी, जो हमने डिस्कशन किया था, उसकी मदद से आप लोगों ने मिनी जी एल भी ऑन किया था और काफ़ी अच्छे मैसेजेस, मैसेजेस आए थे, काफ़ी अच्छे आपके कमेंट्स आए थे। हमने सब रिजल्ट, अपना खुद का रिजल्ट भी हमने टेलीग्राम पे शेयर किया हुआ है, तो आप जाके देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा Telegram Channel का। एंड ऐसे ही आप विन करते रहिए वीडियो की इन्फॉर्मेशन से, क्योंकि देखो काफ़ी लोग टीम तो आपको हर जगह मिल जाएगी, लेकिन आपको कोई सिखाता नहीं है कि टीम बनती कैसे, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ सीखने मिलती है। दूसरी बात कि Telegram Channel से जुड़ना भी इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल फ्री है। आपको डिस्क्रिप्शन में और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में हमने Telegram Channel का लिंक दे दिया है, तो आप जाइए और जल्दी से जुड़ जाइए, बिल्कुल फ्री है। आफ्टर टॉस के फर्दर अपडेट, प्लेइंग 11, एवरीथिंग जो भी इन्फॉर्मेशन होती है वहाँ पे दे दी जाती है। तो दोस्तों हम बात करें पिच रिपोर्ट की, तो ये उसी ग्राउंड पर मुकाबला खेला जाएगा जहाँ पे पहला मुकाबला खेला गया था। अब जो एस सी जी का ग्राउंड है, ये ग्राउंड होता कैसे? जनरली ये ग्राउंड बल्लेबाजों के लिए ठीक ठाक रहता है। आप देखेंगे इंटरनेशनल मैचेस जो आठ खेले गए हैं, यहाँ पे एक सौ इकहत्तर का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर है। आठ मैच में से तीन बार एक सौ नब्बे के पार गए। तो वही चीज़ जो मैंने आपको बताया था फर्स्ट मैच में भी, लेकिन देखो फर्स्ट मैच में हुआ क्या था, यहाँ पे आप देखेंगे तो यार एक सौ उनचास बना था और वो भी ऑस्ट्रेलिया ने बनाया था। तो देखो वो बात अलग है, ऑस्ट्रेलियन टीम का अनफॉर्चुनेटली ग्लेन मैक्सवेल नहीं चले, स्टीव स्मिथ नहीं चले, जॉश इंग्लिस नहीं चले, एरन फिंच नहीं चले, और ये लोग ना चले तब जाके इन्होंने वन फोर्टी, वन फोर्टी नाइन बनाया। सोचो अगर इनमें से कोई दो भी चल जाता तो कितना अच्छा स्कोर बनता। तो ये रीज़न था। बाकी आप देखेंगे बी बी एल में जो कुछ यहाँ मैचेस खेले गए थे वहाँ पे भी एक सौ सत्तर का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर था। बाकी बॉलिंग से ये डिसेंट विकेट है, आ, ये नहीं है कि इसको ज़्यादा हेल्प मिल रहा है या इसको ज़्यादा हेल्प मिल रहा है, ऑलमोस्ट दोनों बॉलर्स को इक्वल हेल्प मिलता है, चाहे स्पिन चाहे पेस। और एक चीज़ और ध्यान देखिएगा कि यहाँ पर अगर साउथ सॉरी श्रीलंका की टीम पहले बल्लेबाजी करती है तो फिर ज़्यादा स्कोर की उम्मीद मत करना, तब ये चीज़ें पूरी काम नहीं करेंगी, क्योंकि जो श्रीलंका है वो एक वीक टीम है in front of Australian team. ठीक है, पहले हम प्लेइंग इलेवन देख लेते हैं, उसके बाद हम लोग हेड टू हेड और वेन्यू रिकॉर्ड देख लेंगे। देखो प्लेइंग इलेवन में ऑल, ऑलमोस्ट सेम टीम होने वाली है ऑस्ट्रेलियन टीम की, मुझे नहीं लगता कोई चेंज होगा। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ऑस्ट्रेलियन टीम का प्लेइंग इलेवन ये होने वाला है, जहाँ पे Aaron Finch, McDermott, Josh Inglis, Glenn Maxwell और यहाँ पे ग्लेन मैक्सवेल और स्टीव स्मिथ, ये लोग अपना पोजीशन चेंज कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू सिचुएशन। मैंने आपको लास्ट मैच में भी डिस्कस करके बताया था, अगर इनकी टीम को एंकरिंग की ज़रूरत होगी, एक तरफ से स्ट्राइक रोटेटिंग की ज़रूरत होगी, तो ये लोग जो है स्टीव स्मिथ को भेजेंगे चौथे नंबर पे। और अगर इनकी टीम के दस बारह ओवर तक एक विकेट या दो विकेट गिरता है तो ये मैक्सवेल को जो है प्रमोट कर देंगे, तो मैक्सवेल उस सिचुएशन में प्रमोट हो जाएंगे। और आप ये लास्ट मैच के इनके परफॉर्मेंस देख सकते हैं, जो इन्होंने, अ, चार गेंदबाज यूज़ किए थे पूरे चार पाँच चार चार ओवर, और फिर स्टोइनिस ने पूरे चार ओवर किए थे।
आप सामने अगर कोई लेफ्ट हैंडर खेल रहा होगा तो यहाँ पे मैक्सवेल गेंदबाजी डाल सकते हैं। सामने वैसे दो लेफ्ट हैंडर हैं, अगर वो लोग टिक गए ज़्यादा देर तक रन बना रहे हैं तो मैक्सवेल गेंदबाजी कर सकते हैं, तब स्टोइनिस के ओवर कर सकते हैं। इनके जो open bowler Starc, Hazlewood, Pat Cummins, death में भी यही तीन होने वाले हैं। मोस्टली हेजलवुड के दो या स्टार्क के दो या फिर कमिंस का एक ओवर, तो मतलब कमिंस के जनरली दो ओवर डेथ में नहीं होते, बट इनके दो या इनके दो, या फिर ऐसा हो सकता है कि जब इनके दो होंगे तो इन दोनों के एक एक हो जाएंगे और जब इनके दो होंगे तो इन दोनों के एक एक होंगे। तो इस तरीके से चलता है। मोस्टली यही तीनों आपको डेथ में देखने मिलेंगे। पांच गेंदबाज यूज़ किए थे, स्टोइनिस और मैक्सवेल में से कोई भी शेयर कर सकता है कभी भी। इनके प्लेयर्स वाइज स्टैट्स आप यहाँ से देख सकते हैं, ये मैं आपको लास्ट मैच में भी डिस्कस करके बता चुका हूँ। यहाँ से एरन फिंच, स्टीव स्मिथ और मार्कस स्टोइनिस इंपॉर्टेंट, यहाँ से ग्लेन मैक्सवेल है इंपॉर्टेंट। उसके अलावा Josh Hazlewood, Adam Zampa, Mitchell Starc, Pat Cummins, Kane Richardson अगर खेल गए तो। इसके अलावा कुछ भी चेंज होगा हम टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर देंगे, तो टेलीग्राम से जुड़ना मत भूलना, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। दोस्तों अगर हम बात करते हैं श्रीलंकन टीम की, तो मोस्ट प्रोबेबली ये भी कोई चेंज नहीं करने वाले हैं। जैसा मैंने आपको बोला इनकी टीम में दो लेफ्ट हैंडर है, गुनाथिलिका और दूसरे हैं श्रीलंका, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखना इनकी टीम के कौन कौन इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, आप यहाँ पे देखना है निशांका, असलांका, वाजिंदु हसंगा, करुणा रत्न और चमीरा। भले से आप देखेंगे फर्नांडो ने दो विकेट लिया था और लास्ट मैच में, आ, लेकिन यही है कि ऑस्ट्रेलियन टीम क्या हर बार ऑल आउट तो होगी नहीं श्रीलंका से, तो क्या इनको हर बार उतने विकेट मिलेंगे? लास्ट मैच में unfortunately Australian team all out हो गई। ऑल आउट नहीं, नाइन विकेट आई थिंक दिए थे उन्होंने, पूरी ऑल आउट नहीं थे, नौ विकेट गिरे थे। तो श्रीलंका की अच्छी गेंदबाजी थी, तारीफ के काबिल, लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखना, हर बार ऑस्ट्रेलियन टीम इतने विकेट नहीं देगी, तो ध्यान रखना। तो ये इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर है। लास्ट मैच के परफॉर्मेंस आप देख सकते हैं, डेथ में इनके पास चमीरा और फर्नांडो है, ठीक है। ओपनिंग में फर्नांडो, चमीरा और तीक्षणा। लास्ट के अगर यहाँ पे हसरंगा भी आपको डेथ में गेंदबाजी करते हुए दिखते हैं ना, तो चौंकिए क्या मत, क्योंकि वो भी करवाते हैं स्पिन हो, होते हुए भी। अब यहाँ पे देखो डी चमीरा पूरे चार करते हैं, बी फर्नांडो चार, तीक्षणा तीन, और तीक्षणा के ओवर कट हो सकते हैं फिर से अगर सनाका ओवर डालेंगे तो। वहीं हसरंगा के ओवर कट होंगे नहीं, करुणा रत्ने के या तो करुणा रत्ने या तो तीक्षणा, यही दो के ओवर कट होंगे, क्योंकि ये दोनों के मोस्टली ओवर शेयर होते हैं। अगर सनाका बॉलिंग डालेंगे तो या तो तीक्षणा या करुणा रत्ने के ओवर कट होंगे। लास्ट मैच में तीक्षणा के ओवर कट हुए थे, ठीक है। इनके भी आप लोग स्टैट्स यहाँ से देख सकते हैं, हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिल जाएगा। यदि कोई न्यू प्लेयर खेलेगा तो उसका डेटा यहाँ से देख सकते हैं एंड फिर आप अपना डिसाइड ले सकते हैं क्या उसको आपको टीम में लेना है या नहीं लेना है। यहाँ से, या फिर आप टेलीग्राम से जुड़े ही हैं तो मैं आपको टेलीग्राम पे सारी इन्फॉर्मेशन प्रॉपर तरीके से शेयर कर ही देता हूँ, तो वो चीज़ में कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने आप भी नहीं जुड़े जुड़ जाइएगा टेलीग्राम से, बिल्कुल फ्री है। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दिया गया और वीडियो के कमेंट सेक्शन में भी। दोस्तों हम बात करेंगे हेड टू हेड के बारे में। जब ये दोनों टीमें आपस में खेलती है तो किसका रिकॉर्ड अच्छा है किसका नहीं है। जनरली ये इतना चीज़ें मैटर नहीं करती है, लेकिन फिर भी अगर आपको देखना है तो आप देख सकते हैं। जैसे कि ऑस्ट्रेलिया की तरफ से सबसे ज़्यादा रन ग्लेन मैक्सवेल ने बनाए हैं, पचानवे की एवरेज है, बट लास्ट मैच में फ्लॉप हुए। फिर एरन फिंच है, स्टीव स्मिथ है, यहाँ पे जिसके नाम के आगे टिक लगा उनका रिकॉर्ड अच्छा है। अब बॉलर्स में से बात करें ऑस्ट्रेलियन टीम का तो श्रीलंका के अगेंस्ट जंपा आठ मैच में सोलह, स्टार्क हैं, पैट कमिंस एस्टनगर है। इसी तरीके से हम बात करें श्रीलंकन टीम का तो एक ही प्लेयर का अच्छा रिकॉर्ड है असलांका का, एंड बॉलिंग से भी एक ही प्लेयर का रिकॉर्ड अच्छा है डी सनाका का। इवन हसरंगा ने लास्ट मैच में बहुत अच्छा किया, ये चीज़ ध्यान देना।
अब हम इस ग्राउंड पे बात करें कि जब इस ग्राउंड पे ये लोग मैच खेलते हैं तो कौन से प्लेयर का इस ग्राउंड पे रिकॉर्ड अच्छा है। श्रीलंका के मैक्सिमम प्लेयर इस ग्राउंड पे अभी खेले नहीं है, तो हम उनके प्लेयर के बारे में बात कर नहीं पाएंगे। जो बात करेंगे ऑस्ट्रेलियन टीम के प्लेयर्स के बारे में बात करेंगे तो स्टीव स्मिथ का अच्छा रिकॉर्ड है, पचपन की एवरेज है। मैथ्यू वेड है उसके बाद सत्तावन का एवरेज, उसके बाद एरन फिंच बासठ का एवरेज एंड जॉश इंग्लिस बाईस का एवरेज है। स्टोइनिस इक्कीस का एवरेज है, मैक्सवेल बीस का एवरेज है। इस तरीके से आप देख सकते हैं। मैकडॉर्मेट ने एक एक मैच खेला और इकतालीस रन बनाए हुए हैं। दोस्तों जो लास्ट मैच की बात करें तो वो इसमें ऐड नहीं है क्योंकि वो तो आपको मैंने नीचे दिखाई दिया स्कोर कार्ड में, ठीक है। अब यहाँ पे हेजलवुड, स्टार्क, मैक्सवेल और जैम्पा, इन लोग का रिकॉर्ड अच्छा है, तो ये लोग ये चीज़ें आप देखते हुए चल सकते हैं यहाँ से। ये हेड टू हेड और ये जो है वेन्यू रिकॉर्ड, ठीक है। मैंने आपको दोनों डिस्कस करके बता दिया। एक बार हम प्लेयर बैटल पे भी थोड़ा नज़र डाल लेते हैं। वैसे तो मैंने आपको लास्ट मैच में भी बताया हुआ है, हसरंगा यहाँ से मैक्सवेल को परेशान करते हुए और एरन फिंच को परेशान करते हुए, स्टीव स्मिथ को परेशान करते हुए, तीनों को परेशान किया हुआ है हसरंगा ने। और लास्ट मैच में आपने देखा भी होगा हसरंगा, फिंच ये सब ने कितना अच्छा बैटल निभाया अपना। तो उसके बाद हम बात करें यहाँ पे, यहाँ पे चंडीमल को मैक्सवेल ने आउट किया है एक बार, कुशल मेंडिस अभी खेल नहीं रहे। अब इसका फर्नांडो को जैम्पा ने एक बार, पैट कमिंस ने दो बार आउट किया है और डी सनाको को जैम्पा ने दो बार आउट किया, असलांका को जैम्पा ने दो बार आउट किया आठ गेंद में, वहीं हसरंगा को जैम्पा ने दो बार आउट किया। तो जैम्पा का रिकॉर्ड बहुत बेहतर है यहाँ से। अब इसके अलावा देखो कुछ भी चेंज होगा हम टेलीग्राम पे इन्फॉर्म तो करेंगे ही, जुड़ जाइएगा। Safe captain vice captain options की बात करते हैं स्मॉल लीग में, आप किसे बना के चल सकते हैं स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन। तो देखो एरन फिंच लास्ट मैच में भले फ्लॉप हुए लेकिन हर बार तो फ्लॉप होंगे नहीं, कभी क्या पता रन बना जाए, ओपन कर रहे हैं। उसके बाद वानिंदु हसरंगा, मैकडॉर्मेट, ग्लेन मैक्सवेल और ऑस्ट्रेलियन बॉलर्स। ऑस्ट्रेलियन बॉलर्स में जोश हेजलवुड और एडम जंपा का नाम सबसे ऊपर आता है, then Mitchell Starc and then Pat Cummins, ठीक है। ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान रखना क्योंकि रिसेंटली जैम्पा और हेजलवुड ने बहुत बेहतर परफॉर्मेंस किया है। इस सीरीज़ से पहले भी हेजलवुड काफ़ी अच्छी फॉर्म में थे, लेकिन जो जैम्पा उनका रिकॉर्ड काफ़ी बेहतर है। अब दोस्तों हम यहाँ पे बात करते हैं जीएल चॉइसेस की। तो देखो यहाँ पे है डी चंडीमल और Josh Inglis, Avishka Fernando, Steve Smith and B Fernando. देखो डी चंडीमल को काफ़ी लोग ध्यान नहीं देंगे, अभी जो है डी चंडीमल कीपिंग कर रहे हैं अपनी टीम से और इनकी बैटिंग आने के चांसेस हाई रहते हैं। उसके बाद जॉश इंग्लिस, जॉश इंग्लिस को लोग ध्यान नहीं देंगे, लेकिन जॉश इंग्लिस की अगर मैं आपको बात बताऊं तो जॉश इंग्लिस जो है वन डाउन आ रहे हैं और उसके बाद अगर आप देखेंगे जॉश इंग्लिस तो कीपिंग नहीं कर रहे हैं, लेकिन इनको बहुत कम लोग सेलेक्ट किए हुए हैं। उसके बाद अविष्का फर्नांडो की बात करें, अविष्का फर्नांडो आपको वन डाउन या टू डाउन बैटिंग करते हुए देखेंगे, थोड़े से हिट और मिस टाइप के प्लेयर हैं। जब से ये ओपन करना छोड़े हैं अपनी टीम से, स्ट्रगल ही कर रहे हैं, लेकिन अगर खेल दिए तो बहुत लंबा पारी भी खेल सकते हैं। इसलिए अब स्टीव स्मिथ के मैंने आपको बताया, स्टीव स्मिथ को एक तरफ से स्ट्राइक रोटेट के लिए प्रमोट किया जा सकता है, अगर उस तरफ उसी तरीके के अगर इनका सिचुएशन रहा तो स्टीव स्मिथ एक लंबी पारी भी खेल सकते हैं। उसके बाद बी फर्नांडो की बात करें, देखो बी फर्नांडो डेथ में आए थे, लास्ट मैच में इकोनॉमिकल भी रहे थे और डेथ में आए थे, दो विकेट लिया था। तो डी चमीरा और करुणारत्ने के पीछे सब भागेंगे, लेकिन इनको कोई नहीं ध्यान देगा। अगर श्रीलंका की टीम पहले गेंदबाजी करती है तो इनको आप ध्यान दे सकते हैं ग्रैंड लीग में। अब कैप्टन वाइस कैप्टन आप किसे बना सकते हैं, ऑल ऑस्ट्रेलियन बॉलर्स, चारों ऑस्ट्रेलियन बॉलर्स में से आप किसी को भी, जैम्पा हेजलवुड टॉप पे आते हैं, फिर पैट कमिंस, सॉरी फिर स्टार्क और फिर पैट कमिंस। मैंने आपको बताया स्टोइनिस एक अच्छे प्लेयर रहेंगे आपके लिए ग्रैंड लीग में, स्टोइनिस एक अच्छे प्लेयर रहेंगे ग्रैंड लीग में। कैप्टन वाइस कैप्टन मैं लिखना भूल गया, Stoinis and Josh Inglis and Glenn Maxwell. Glenn Maxwell तो स्मॉल लीग में, स्मॉल लीग में भी अच्छे होंगे, लेकिन आप काफ़ी लोग बनाएंगे नहीं, ठीक है। तो इस ग्लेन मैक्सवेल का भी पूरा हम लोग मतलब एक्सप्लेन करेंगे क्या सीजन, क्या रीज़न है क्या नहीं है। अभी आप लोग यहाँ पे मिचेल मार्श को add, sorry Mitchell Mark Marcus Stoinis को ऐड कर लेना, मार्कस स्टोइनिस, जॉश इंग्लिस और ग्लेन मैक्सवेल, और एस एल ऑप्शन जो मैंने आपको बताया, और ऑस्ट्रेलियन बॉलर्स को, ठीक है। इन लोगों को ग्रैंड लीग में एज ए कैप्टन या वाइस कैप्टन ट्राई करना। देखो दोस्तों अभी के लिए मैंने जॉश इंग्लिस को तो लिया हुआ है। जॉश इंग्लिस की बात करें, देखो मैं आपको पहले एक चीज़ बता दूं, ये हम जो टीम डिस्कशन बात कर रहे हैं, टीम डिस्कस कर रहे हैं, ये हम माई फेबलन ऐप पे कर रहे हैं, यही आपको सेक्शन वाइज हर प्लेयर हर जगह मिलेंगे, तो हम यहाँ पे डिस्कस कर लेंगे। आप जहाँ पे भी टीम बनाना चाहते हैं आप बना सकते हैं, और यदि माई फेबलन पे आप खेलना चाहते हैं तो आपको टेलीग्राम पे इसका लिंक मिल जाएगा, आप साइन अप कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको थोड़ा कम एंट्री फीस देना पड़ता है अदर साइट्स के कंपेरिजन में। अब देखो यहाँ पे जॉश इंग्लिस को लिया है, कीपिंग नहीं कर रहे हैं, थोड़ा सा इनकंसिस्टेंट रह, इनकंसिस्टेंट रहते हैं ये, उतना ज़्यादा कंसिस्टेंट नहीं रहते हैं, लेकिन वन डाउन आ रहे हैं और मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि सिडनी जैसे ग्राउंड पे ये अच्छा कर लें, इसलिए मैंने इनको लिया हुआ है, क्योंकि दिनेश चंडीमल काफ़ी नीचे आ रहे हैं। हालांकि दिनेश चंडीमल भी ऑप्शन अच्छे रहेंगे, क्योंकि देखो ये बीस तीस रन आपको बना के दे ही देंगे। दूसरी बात कि इनके पास कीपिंग एडवांटेज भी रहेगा और इनकी बल्लेबाजी आने के चांसेस अच्छे खासे रहेंगे, क्योंकि इनकी टीम जो है थोड़ी वीक है, तो बल्लेबाजी आने के चांसेस रहेंगे। अगर मुझे ऑस्ट्रेलियन टीम के पूरे पाँच बॉलर लेने हुए तो हो सकता है मैं यहाँ पे चंडीमल को ही लेके जाऊँगा। ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान देना, चंडीमल को लेके यहाँ पे, और हो सकता है असलांका के जगह पे मैं स्टोइनिस को ही लेके चले जाऊँ। तो ये चीज़ तो मैं आपको टॉस के बाद बता दूंगा। अभी के लिए मैंने जॉश इंग्लिस को लिया हुआ है। आ, उसके बाद देखो यहाँ से है मैथ्यू वेड काफ़ी नीचे आ रहे हैं, उतने अच्छे ऑप्शन रहेंगे नहीं। बल्लेबाजी में मैकडॉर्मेट बहुत अच्छी फॉर्म में है, लास्ट मैच में भी इनको बहुत कम लोगों ने लिया था। मैंने आपको जीएल, अब लास्ट वाली वीडियो जाके देखना, जीएल में कैप्टन सजेस्ट किया था इनको। उसके अलावा इनका फॉर्म जो है बीबीएल से काफ़ी बेहतर है, मस्ट है पिक। पी निशांका भी एक बहुत बेहतरीन ऑप्शन है। अगर हम बात करें तो देखो ये उतने अटैकिंग होके तो नहीं खेलते, लेकिन एंकरिंग करते हुए अच्छा खासा पारी खेल लेते हैं, जैसे लास्ट मैच में खेला था। तो अब देखो मैंने श्रीलंका की गेंदबाजी पे थोड़ा ज़्यादा भरोसा दिखाया है, तो मैं उनके गेंदबाज बटोर रहा हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पे पाथुम निशंका को नहीं लिया। एरन फिंच लास्ट मैच में फ्लॉप हुए, हर मैच में फ्लॉप नहीं होंगे, थोड़े से हिट और मिस टाइप के हैं प्लेयर, लेकिन फिर भी बड़ा पारी खेल गए तो कैप्टनसी के भी अच्छे ऑप्शन, इवन स्मॉल लीग में भी। स्टोइनिस देखो अगर लेफ्ट हैंडर नहीं टिके, यानी गुनाथिलिका और असलांका अगर ये लोग नहीं टिके तो ऑफ स्पिनर को बॉलिंग मिलेगी मैक्सवेल को, सॉरी अगर वो लोग टिक गए तो, असलांका और गुनाथिलिका अगर टिक गए तो ऑफ स्पिनर को बॉलिंग मिलेगी, और ये लोग नहीं टिकेंगे तो फिर मार्कस स्टोइनिस जैसे लास्ट में पूरे चार ओवर डाले ये करवा के जा सकते हैं, ठीक है। तो मार्कस स्टोइनिस चौथे बॉलर, पांचों बॉलर के रूप में और मैक्सवेल भी पांचों बॉलर के रूप में खेल रहे हैं। बाकी असलांका को लिया हुआ है। करंट फॉर्म देखा जाए तो असलांका का श्रीलंका के जो जितने भी बल्लेबाज है सबसे बेहतरीन फॉर्म में ये हैं और मैंने इन्हीं को इसलिए लिया हुआ है। बाकी देखो स्टोइनिस और निशंका भी अच्छे खासे ऑप्शन है, लेकिन मैंने आपको सिचुएशन डिस्कस करके बताई कि कब लेना है कब नहीं लेना है। गुनाथिलिका और इसका फर्नांडो है तो ये भी अटैकिंग प्लेयर्स, लेकिन रिसेंटली बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं दोनों के दोनों, उतना अच्छा फॉर्म नहीं है, चाहे एलपीएल उठा लो चाहे वर्ल्ड कप उठा लो, उतना अच्छा फॉर्म नहीं है, तो मैंने नहीं लिया है। ग्रैंड लीग में ही ट्राई करना। स्टीव स्मिथ का मैंने आपको बताया, देखो टी ट्वेंटी के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो इनको उतना ज़्यादा मौका मिलता नहीं है, और मौका मिलता भी है तो ये मतलब ऐसा नहीं कि आप बहुत ज़्यादा अटैक करके खेलते हैं, ये नॉर्मली स्ट्राइक रोटेट में काम आते हैं, थोड़े से कंसिस्टेंट तो है लेकिन बल्लेबाजी भी मिलनी चाहिए, तो मिलती नहीं है तो मैं इसलिए नहीं ले रहा हूँ। यहाँ से वानिंदु हसरंगा को लिया हुआ है। चमिका करुणारत्ने देखो ये थोड़ी सी रन्स भी बना लेते हैं, प्लस इनके ओवर कभी भी कट सकते हैं, बस एक यही दिक्कत रहता है। अदरवाइज़ ये है ठीक ठाक बॉलर, डिसेंट बॉलर है, रन्स बना लेते हैं और बल्लेबाजी यानी कि अच्छे खासे चांसेस रहेंगे, इसलिए मैंने इनको लिया हुआ है कि दोनों तरफ से बैकअप देंगे। अदरवाइज़ आप इनके जगह पे जो है निशंका को लेना चाहो ले सकते हो, लेकिन अगर निशांका दस रन के अंदर आउट हो गए, चलो इन्होंने भी चार ओवर में विकेट नहीं लिया, बट अगर ये नीचे आके बारह तेरह रन बना देते हैं दो तीन छक्के मार के, तो फिर काम हो जाएगा अपना, इसलिए मैंने इनको लिया हुआ है। ग्लेन मैक्सवेल देखो अगर ध्यान से सुनना, ऑस्ट्रेलियन टीम चेज कर रही है, चेज कर रही है और गुनाथिलिका और असलांका इतनी ज़्यादा देर नहीं टिकते हैं, तो इनको बॉलिंग भी नहीं मिलेगी। और बैटिंग की से बात करें तो हो सकता है जॉश इंग्लिस, मैकडॉर्मेट और एरन फिंच अच्छे खासे रन बना ले, तो इनको उतना ज़्यादा रन बनाने का मौका ना मिले, तो इसीलिए मैंने अभी इनको जो है ड्रॉप किया हुआ है। लेकिन ध्यान रहे मैक्सवेल बॉलिंग भी डाल सकते हैं और विकेट भी लेके जा सकते हैं अगर असलांका और गुनाथिलिका टिक गए तो, ठीक है, तो रिस्क फैक्टर रहेगा। लेकिन अगर इनकी टीम फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग बल्लेबाजी करेगी, फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करेगी, तो मैं मैक्सवेल को अपनी टीम में ज़रूर रखूंगा। तब ऐसा हो सकता है कि मैं यहाँ पे जॉश इंग्लिस की जगह पे चंडीमल को रख लूँ और यहाँ पे मैं सीधे सीधे उठा के करुणारत्ने की जगह पे मैक्सवेल को रख लूँ, या फिर एक, एक ऑप्शन आपको मैं और देता हूँ, यहाँ से पैट कमिंस को हटा के मैं फिर इनको रख सकता हूँ, ठीक है। ये चीज़ तो टॉस पे डिपेंड करती है, अभी के लिए तो मैंने नहीं लिया हुआ है। अ, या फिर अगर आपको ऐसे भी करना है तो देखो जॉश इंग्लिस को हटा के चंडीमल को लो एंड then आप लोग चमीरा के जगह पे ही इनको ले सकते हो ग्लेन मैक्सवेल को। तो आप, आप लोग ऐसे क्या करेंगे, सारे बॉलर्स को यहाँ पे कंसिडर कर लेंगे इनके ऑस्ट्रेलियन टीम के, ठीक है। तो ये तो टॉस के बाद होगा, अभी के लिए तो मैंने ये टीम बनाई हुई है, इनको मिस, मिस किया हुआ है। अकॉर्डिंग टू टॉस देखेंगे दासुन चना का उतने अच्छे ऑप्शन रहेंगे नहीं, कभी कभार ही रन बनाते हैं और अदरवाइज एक आध ओवर डालते हैं, उतने अच्छे ऑप्शन रहेंगे नहीं, ये लोग खेल नहीं रहे। फाइनल अपडेट आपको टेलीग्राम पे दिया जाएगा, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में दे दिया गया है। देखो Josh Hazlewood, Adam Zampa must have pick, किसी भी इनिंग में इनकी टीम गेंदबाजी कराए, दो बेहतरीन इनफॉर्म प्लेयर है इनकी टीम के। एडम जंपा स्पिनर है, कर तबाह कर दिया था इन्होंने जो है श्रीलंका की बल्लेबाजी। दुष्मंता चमीरा सबसे अच्छे गेंदबाज हैं श्रीलंकन टीम के, थोड़े रन खाते हैं लेकिन डेथ में आते हैं, कंफर्म दो ओवर लेके और विकेट भी लेके जाते हैं, चाहे कोई सी भी नहीं हो, शुरुआती विकेट लेने में भी सक्षम है। हालांकि बी फर्नांडो को विकेट तब मिलते हैं जब ये डेथ में आते हैं और तब ये भी एक अच्छे पिक रहेंगे, ठीक है। डेथ में ही आएंगे तो इन्होंने लास्ट मिनट में इकोनॉमिकल बॉलिंग डाली और डेथ में भी जो है इन्होंने विकेट्स निकाले, ठीक है। तो इनकी टीम पहले बॉलिंग करेगी, कंसीडर कर सकते हो, लेकिन जैसा मैंने आपको बोला हर बार ऑस्ट्रेलियन टीम इतनी ज़्यादा विकेट नहीं देगी, तो मैं ऑलरेडी बी डी चमीरा करुणारत्ने को कंफर्म ले चुका हूँ। अब देखो डी चमीरा की टीम अगर पहले बॉलिंग नहीं डालेगी ना तो आप इनको मिस कर सकते हैं। और जैसा मैंने आपको बताया इनके जगह पे चंडीमल उठाओ एंड फिर यहाँ से जॉश इंग्लिस की जगह पे आप किसी और को ले सकते हो ऑस्ट्रेलियन बॉलर्स को, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना। अभी के लिए मैंने पैट कमिंस को लिया है, अगर ऑस्ट्रेलियन टीम पहले बॉलिंग डालेगी तो पैट कमिंस को मैं लेके जाऊँगा और फिर हो सकता है मैं मैक्सवेल को ना लूँ उस सिचुएशन में। स्टार्क को मैंने लिया हुआ है, एक विकेट टेकिंग बॉलर है, लास्ट मैच में विकेट लिस्ट गए, बट ध्यान दीजिए एक विकेट टेकिंग बॉलर है, कभी भी एक गुच्छे में विकेट लेके जा सकते हैं। पैट कमिंस भी एक विकेट टेकिंग बॉलर है, बट इधर रिसेंट उनका फॉर्म उतना अच्छा रहा नहीं है, बट यार ऐसे बॉलर्स को हम लोग मिस नहीं कर सकते, खासकर जब सामने इतनी कमज़ोर टीम हो तो हो सकता है कभी भी अच्छा विकेट लेके जा सकते हैं। उसके बाद तीक्ष्णा के ओवर कर सकते हैं, हालांकि ये ऑफ स्पिनर है, लेकिन ऑस्ट्रेलियन टीम के सामने उतना ज़्यादा चल नहीं पाएंगे क्योंकि ऑस्ट्रेलियन टीम काफ़ी मजबूत है। बाकी नीचे उतना अच्छा ऑप्शन कोई है नहीं जो कि खेल ही नहीं रहा। तो देखो जो टीम बन रही है कुछ इस प्रकार से है, जहाँ पे कप्तानी तो मैंने अभी वनिंदु हसरंगा को दी है। अगर ऑस्ट्रेलियन टीम पहले बॉलिंग करेगी तो हो सकता है मैं हेजलवुड या जैम्पा में से किसी को कप्तानी दे दूं या वाइस कप्तानी इनमें से दे दूं, ठीक है। और अगर इनकी टीम पहले बैटिंग कर रही है ऑस्ट्रेलियन टीम, तो एरन फिंच और मैकडॉर्मेट ये लोग भी बहुत बढ़िया ऑप्शन रहेंगे कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के। स्मॉल लीग की बात कर रहे हैं, और तब मैक्सवेल भी टीम में मस्ट हैव पिक हो जाएंगे, तब मैक्सवेल को मैं पैट कमिंस के जगह पे ले लूँगा या फिर जॉश इंग्लिस के जगह पे चंडीमल लेके यहाँ पे डी चमीरा के जगह पे या करुणारत्ने के जगह पे मैक्सवेल को लूँगा, जैसे मैंने आपको कंडीशन डिस्कस किया, ठीक है। तो अगर इनकी टीम पहले बल्लेबाजी करेगी तो मैक्सवेल, मैकडॉर्मेट और फिंच अच्छे खासे ऑप्शन कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के, और अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग कर रही है तो जैम्पा और हेजलवुड में से भी अच्छे खासे कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी है। अदरवाइज हसरंगा सेफेस्ट ऑप्शन है और वाइस कैप्टन मैं इन दोनों में से ही किसी को बनाऊंगा, अदरवाइज आप फिंच और मैकडॉर्मेट के ऊपर जा सकते हैं, और मैक्सवेल लेंगे तो वो भी अच्छे ऑप्शन है, ठीक है। बाकी जॉश इंग्लिस से थोड़ा सा अलग एक्सपेक्टेशन रख रखा है मैंने, हो सकता है ये जल्दी आउट हो जाए क्योंकि है उस टाइप के प्लेयर, लेकिन अगर जल्दी आउट नहीं हुए रन बना गए तो फिर क्या ही बात होगी, ठीक है। तो बाकी जो भी है रिस्क नहीं लेना चाहते तो चंडीमल को उठाओ यहाँ पे और करुणारत्ने या चमीरा के जगह पे यहाँ पे मैक्सवेल को उठाओ। टॉस के बाद देखेंगे ये सारी चीज़ें। अब दो आ, मैं आपको अपडेट करके बता दूंगा, टेलीग्राम पे जुड़ जाइएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक का बटन जरूर दबा देना। थैंक यू सो मच दोस्तों ये वीडियो वॉच करने के लिए, धन्यवाद।